Hello friends, welcome back. मैं गरिमा शर्मा स्वागत करती हूं आप सभी का हमारे YouTube channel Arihant publication India limited में। फ्रेंड्स, आज का जो ये वीडियो है बहुत ही स्पेशल है। इस वीडियो में मैं आप सभी के लिए लेके आई हूँ बिहार लोक सेवा आयोग द्वारा निकाली गई 731 वैकेंसीज। बिल्कुल सही सुना फ्रेंड्स, आपने छियासठवीं संयुक्त प्रारंभिक प्रतियोगिता परीक्षा के लिए नोटिफिकेशन निकाल दिया है। बिहार लोक सेवा आयोग ने ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी हो चुका है। जो रजिस्ट्रेशन है वो भी स्टार्ट हो जाएंगे 28 सितंबर 2020 से, और जो लास्ट डेट होगी रजिस्ट्रेशन की, एप्लीकेशन की, वो है 20 अक्टूबर 2020। सो फ्रेंड्स, जितने भी इंटरेस्टेड कैंडिडेट्स हैं, जो भी अप्लाई करना चाहते हैं, वेट कर रहे हैं, प्रिपरेशन कर रहे हैं, उनके लिए गोल्डन अपॉर्चुनिटी आ चुकी है। आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे क्या प्रोसेस है, किस किस पोस्ट के लिए कितनी कितनी नंबर ऑफ सीट्स निकाली गई हैं, क्या एज लिमिट है, क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, क्या एजुकेशनल क्वालिफिकेशन होनी चाहिए और सिलेक्शन का प्रोसीजर क्या है। तो इन सभी बार इस सभी के बारे में जानने के लिए आप वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। फ्रेंड्स देखिए, बात करते हैं सबसे पहले नंबर ऑफ सीट्स की। तो टोटल नंबर ऑफ सीट्स जो निकाली गई हैं वो है 731, 731 वैकेंसी निकाली है जो कि अलग अलग पदों के लिए है। तो जो सबसे पहली वैकेंसी निकली है वो निकली है किसके लिए? पुलिस उपाधीक्षक के लिए, गृह विभाग आरक्षी शाखा के लिए। तो इसके लिए जो टोटल नंबर ऑफ सीट्स निकाली गई हैं वो 34 और 8 दी गई हैं लेवल 9 के लिए। दूसरी वैकेंसी है जिला समादेष्टा गृह विभाग के लिए, विशेष शाखा के लिए। गृह विभाग के लिए टोटल नंबर ऑफ सीट्स हैं 2, विशेष शाखा के लिए 1। तीसरी जो पोस्ट है वो है काराधीक्षक की, जिसमें कारा एवं सुधार सेवाएं निरीक्षालय के लिए वैकेंसी निकली है। ये टोटल नंबर ऑफ सीट्स है यहाँ पे 3। इसके बाद जो लास्ट वैकेंसी निकली है वो निकली है राज्य कर सहायक आयुक्त वाणिज्य कर विभाग के लिए। टोटल नंबर ऑफ सीट्स दी गई हैं यहाँ पे 11 और 2। इसी के साथ नेक्स्ट वैकेंसी निकली है अवर निर्वाचन पदाधिकारी के लिए, निर्वाचन विभाग के लिए, जिसके लिए टोटल नंबर ऑफ सीट्स दी गई हैं यहाँ पे 2। नेक्स्ट 6 नंबर की जो पद है, जो पोस्ट है, उसके लिए वैकेंसी निकली है नियोजन पदाधिकारी के लिए, जिला नियोजन पदाधिकारी राजपत्रित श्रम संसाधन विभाग के लिए। टोटल नंबर ऑफ सीट्स जो है 5 और 1 दी गई हैं। सेवन पोस्ट है यहाँ पे ईख पदाधिकारी के लिए, जो कि गन्ना उद्योग विभाग के लिए निकली है। टोटल नंबर ऑफ सीट्स है 5। 8 पोस्ट निकली है यहाँ पे बिहार प्रोबेशन सेवा प्रोबेशन पदाधिकारी के लिए, गृह विभाग कारा के लिए। नंबर ऑफ सीट्स दी गई हैं 19 और 6 लेवल 9 के लिए। 9 नंबर की पोस्ट पर वैकेंसी जो सीट्स हैं वो निकली हैं अपर जिला परिवहन पदाधिकारी के लिए, परिवहन विभाग में। टोटल नंबर ऑफ सीट्स यहाँ पे दी गई हैं 30 और 10।
टेन नंबर की जो वैकेंसी है, पोस्ट है, वो है नगर कार्यपालक पदाधिकारी की, जो कि नगर विकास एवं आवास विभाग में निकली है। तो इसके लिए टोटल नंबर ऑफ सीट्स है फिफ्टीन और टू, और ये लेवल सेवन की वैकेंसी है। इलेवन नंबर पे जो पोस्ट निकली है वो निकली है आपूर्ति निरीक्षक खाद्य एवं उपभोक्ता संरक्षण विभाग के द्वारा। टोटल नंबर ऑफ सीट्स जो है वन फिफ्टी सेवन और फिफ्टी थ्री दी गई हैं यहाँ पे। ट्वेल्व नंबर पे जो सीट निकली है वो है श्रम प्रवर्तन पदाधिकारी के लिए अराजपत्रित श्रम संसाधन विभाग में। टोटल नंबर ऑफ सीट्स दी गई हैं यहाँ पे फिफ्टी वन और फोर्टीन। इसके बाद जो लास्ट वैकेंसी है वो है प्रखंड प्रखंड पंचायत राज पदाधिकारी के लिए बिहार पंचायत सेवा के लिए पंचायती राज विभाग द्वारा निकाली गई है। टोटल नंबर ऑफ सीट्स हैं 162 और 54। तो इस तरीके से जो टोटल नंबर ऑफ सीट्स हैं वो कितनी है हमारी 731। सो फ्रेंड्स, ये तो बात हुई हमारी नंबर ऑफ सीट्स की। अब हम बात करते हैं देखिए एज की। तो अगर एज की बात की जाए तो फर्स्ट सेकंड जो सीरियल नंबर है पोस्ट वाइज वो बता रही हूँ मैं आपको। देखिए फर्स्ट और सेकंड के लिए मिनिमम एज होनी चाहिए आपकी 20 वर्ष, और मैक्सिमम की बात हम बाद में करेंगे, पहले हम मिनिमम देख लेते हैं। फर्स्ट और सेकंड पोस्ट के लिए अगर आप एलिजिबल हैं और अप्लाई करना चाहते हैं, मिनिमम 20 ईयर्स की एज होना ज़रूरी है। अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं थर्ड नंबर की पोस्ट के लिए, जो कि काराधीक्षक कारा एवं सुधार सेवाएं निरीक्षालय के लिए है, या फिर अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं फोर्थ नंबर की पोस्ट के लिए राज्य कर सहायक आयुक्त के लिए, या फिर अवर निर्वाचन पदाधिकारी के लिए, या सेवन नंबर तक एक पदाधिकारी तक, थर्ड नंबर से लेके सेवन नंबर तक के लिए अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो मिनिमम जो आपकी एज होनी चाहिए वो होनी चाहिए कितनी, 22 वर्ष। अगर आप 22 वर्ष के हैं तो आप एलिजिबल हैं और अप्लाई कर सकते हैं। अब अगर आप एट नंबर से लेके, देखिए सामने स्क्रीन पे आपको शो हो रहा होगा, एट नंबर से लेके अगर आप थर्टीन नंबर तक अप्लाई करना चाहते हैं तो आपकी मिनिमम आयु कितनी होनी चाहिए, ट्वेंटी वन ईयर्स। अगर आप 21 वर्ष के हैं तो आप इन सभी पोस्ट पे, इन सभी पदों पे आवेदन कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, ये तो बात हुई देखिए मिनिमम एज की। अब हम बात करते हैं मैक्सिमम एज की। देखिए अधिकतम जो आयु दी गई है अनारक्षित वर्ग के पुरुषों के लिए यहाँ पे सैंतीस वर्ष, अनारक्षित महिला, पिछड़ा वर्ग, अत्यंत पिछड़ा वर्ग के पुरुष और महिला दोनों के लिए ही चालीस वर्ष की आयु दी गई है अधिकतम। अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति के पुरुष और महिला दोनों के लिए ही बयालीस वर्ष की आयु यहाँ पे दी गई है। तो ये थी maximum age. So friends, age देख चुके हैं आप, और यहाँ पे किस तरीके से वैकेंसीज को कैटेगराइज किया गया है वो भी आप सामने स्क्रीन पे देख चुके हैं। आगे मूव करते हैं, देखिए इसी के साथ अब बात करते हैं फिजिकली, फिजिकल टेस्ट की। तो देखिए, शारीरिक क्षमता का जो परीक्षण होगा उसमें बिहार पुलिस सेवा या जिला समादेष्टा के लिए पुरुष उम्मीदवारों की जो न्यूनतम ऊंचाई है, यानी कि जो हाइट है मिनिमम, वो कितनी होनी चाहिए? पाँच फीट पाँच इंच। और जो न्यूनतम छाती की माप है बिना फुलाए वो होनी चाहिए बत्तीस इंच। लेकिन अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के उम्मीदवारों के लिए जो शरीर की माप है वो क्या है, न्यूनतम ऊंचाई जो है वो होनी चाहिए पाँच फीट तीन इंच और छाती की माप बिना फुलाए होनी चाहिए इकतीस इंच। महिलाओं की जो न्यूनतम ऊंचाई है वो पाँच फीट दो इंच होनी ज़रूरी है। सो फ्रेंड्स, ये तो बात हुई शारीरिक क्षमता की। सो फ्रेंड्स, अगर एप्लीकेशन फ़ी की बात की जाए तो देखिए, सामान्य अभ्यर्थियों के लिए यानी कि जनरल अनरिजर्व कैटेगरी के लिए छः सौ रुपये, केवल बिहार राज्य के अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति के कैंडिडेट्स के लिए एक सौ पचास रुपये, बिहार राज्य के स्थायी निवासी सभी आरक्षित अनारक्षित वर्ग की महिलाओं के लिए भी एक सौ पचास रुपये फीस है। दिव्यांग अभ्यर्थियों के लिए यानी कि जो फिजिकली डिसेबल्ड है उन कैंडिडेट्स के लिए चालीस परसेंट या उससे अधिक उनके लिए एक सौ पचास रुपये। अन्य सभी उम्मीदवारों के लिए छः सौ रुपये शुल्क है। अभ्यर्थी को उपयुक्त परीक्षा शुल्क के अतिरिक्त विभिन्न बैंक द्वारा निर्धारित चार्ज भी पे करना होगा, जिसे ऑनलाइन भुगतान के क्रम में बैंक द्वारा स्वतः बैंक चार्ज के रूप में ले लिया जाएगा। सो फ्रेंड्स, ये तो बात हुई एप्लीकेशन फ़ी की। अब हम बात करते हैं कि एग्ज़ाम का क्या पैटर्न है। तो देखिए, जो आपका एग्ज़ाम होगा, संयुक्त प्रारंभिक प्रतियोगिता परीक्षा जो होगी सामान्य अध्ययन विषय की होगी, जो प्री का एग्ज़ाम होगा यानी कि जो प्रारंभिक परीक्षा होगी, प्रीलिम होगा आपका, वो जनरल स्टडीज़ का होगा। जनरल स्टडीज़ में ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस पूछे जाएंगे आपसे, जिनका जो टाइम पीरियड होगा वो होगा आपका दो घंटे और टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चंस कितने होंगे 150। ऑब्जेक्टिव टाइप पेपर होगा आपका। इसमें कौन कौन से सब्जेक्ट कवर किए जाएंगे? देखिए, सामान्य विज्ञान, राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय महत्व की समसामयिक घटनाएं, भारत का इतिहास तथा बिहार के इतिहास की प्रमुख विशेषताएं, सामान्य भूगोल, बिहार के प्रमुख भौगोलिक प्रभाग तथा यहाँ की महत्वपूर्ण नदियाँ, भारत की राज्य व्यवस्था और आर्थिक व्यवस्था, आज़ादी के पश्चात बिहार की अर्थव्यवस्था के प्रमुख परिवर्तन, भारत का राष्ट्रीय आंदोलन तथा इसमें बिहार का योगदान एवं सामान्य मानसिक योग्यता को जांचने वाले प्रश्न इसमें इंक्लूड किए जाएंगे। तो फ्रेंड्स, ये तो बात हुई आपकी प्रारंभिक परीक्षा की। अब प्रारंभिक परीक्षा क्वालिफाई करने के लिए जो मिनिमम मार्क्स हैं, अगर सामान्य वर्ग की बात की जाए तो 40% मार्क्स लाना ज़रूरी है आपको। अगर बात की जाए पिछड़े वर्ग की तो 36.5%, अत्यंत पिछड़े वर्ग के लिए 34%, अनुसूचित जाति जनजाति, अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति और तथा महिलाओं के लिए या फिर जो दिव्यांग है उन सभी के लिए कितने परसेंट, बत्तीस परसेंट अंक लाना अनिवार्य है। अगर आप इतने मार्क्स नहीं ला पाते हैं तो आपको जो कंपटीशन है उससे बाहर कर दिया जाएगा। प्रारंभिक परीक्षा के लिए जब आप अप्लाई करेंगे, जब आप ऑनलाइन फॉर्म भरेंगे तो वहीं से आपके, आपसे आपके मेंस एग्जाम के लिए आपका जो ऑप्शनल सब्जेक्ट है वो पूछा जाएगा और उसी जो मेंस का एग्जाम होगा आपका वो किस पे डिपेंड करेगा, उसी सब्जेक्ट से रिलेटेड होगा। तो जो सब्जेक्ट की आपको लिस्ट दी जाएगी वो कुछ इस तरीके से होगी। देखिए सामने स्क्रीन पे शो कर रही है agriculture, animal husbandry, veterinary science, anthropology, botany, chemistry, civil engineering, commerce, accountancy, economics, electrical engineering, geography, geology, history, labour and social welfare, law, management, mathematics, mechanical engineering, philosophy, physics, political science and international relation, psychology. इसके अलावा public administration, sociology, statistics, zoology, Hindi language and literature, English language and literature, Urdu language and literature, Bangla, Sanskrit, Persian, Arabic, Pali language, Maithili language, ये सभी लैंग्वेज और इनके लिटरेचर भी एज ए सब्जेक्ट यहाँ पे दिए जाएंगे। जो भी आपका सब्जेक्ट हो, जिस सब्जेक्ट से भी, जिस स्टेट से भी आप बिलोंग करते हो, वो सब्जेक्ट आप यहाँ पे अपने मेंस के एग्जाम के लिए चूज कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, ये तो बात हुई सब्जेक्ट की। अब देखिए ऑनलाइन का जैसे भी मैं आपको प्रोसेस पहले भी बता चुकी हूँ कि ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन स्टार्ट होंगे 28 सितंबर 2020 से और जो लास्ट डेट होगी वो 20 अक्टूबर 2020 होगी। तो पूरा प्रोसेस है क्या इसका वो आप समझ चुके हैं, इस वीडियो के माध्यम से जान भी चुके हैं। इसके अलावा भी अगर आप और कोई डिटेल चेक करना चाहते हैं तो बिहार की जो ऑफिशियल साइट है BPSC की W W W dot B P S C dot B I H dot N I C dot I N पे लॉगिन कर सकते हैं, वहाँ से चेक कर सकते हैं, सारी डिटेल आपको मिल जाएगी और नोटिफिकेशन भी आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, आज के लिए बस इतना ही था। नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलूंगी आपसे एक नई वैकेंसी के साथ, एक नए जॉब रिक्रूटमेंट एग्जाम के साथ। तब तक के लिए थैंक यू, गुड बाय।